हमारे त्योहारों के शुरुवात में ही स्पेशली राष्ट के नाम संदेश दे करके सबको हाथ जोड़ करके प्राथना की तिक भाई डिलाई मत बरत किये क्योंकि कोई वैक्सिन नहीं है दबाई नहीं है हमारे पास एक ही रास्ता बचाएं हम हरे को कैसे अपने अपने आप बचाएं और हमारी जो गल्तियां हुई वही एक खत्रा बन गया थोड़ा डिलाई आ गई इस चौथे चरण में लोगों को कोरोना की गंबर गही है इसलिए हम सभी को शासन प्रसासन को पहले से भी अधिक जागरुक अधिक्त सर्तर्क रहने की जरूरत है हमें ट्रांस्मिशन को कम कर लेक लिए अपने प्रयासों को जरा और गती देनी हुई टेस्टिंग हो कन्फरमेशन, कॉंटेक्टेसिंग, डेटा इन सारी जूड़ी किसी भी तरह की कमी को हमें सरवोच्च प्रासिकता देत चोटी-छोटी काईओं पर कहिए कि एक क्यों बढ़ा, आधा क्यों बढ़ा, दो क्यों बढ़ा, हम राज्य के स्केल पर चर्चा करने के बजाए, अब जितनी लोकलाइज चर्चा करेंगे, शायद हम एड्रेस जल्दी कर पाएंगे, दूसरा हम सबने अनुभव किया है कि RT-PCR टेस्ट का अनुपात बढ़ना चाहिए, जो गरोमा एसलोटेड मरीज है, उनकी मौनिटरिंग जादा बहतर तरीके से करनी होगी, आप भी जानते हैं कि अगर वहाँ थोड़ी भी डिलाई रही, तो मरीज बहुत गंबीर स्थिति में अस्वताल आता है, फिर हम बचा इनकी सप्लाई परियापत रहे, यह हमें देखना होगा, हम लोगों का लक्ष होना चाहिए कि फेटलिटी रेट को एक प्रतिसरत से भी नीचे लाए, और वो भी मैंने जैसे कहां, छोटे-छोटे इलाके में देखा जब एक मुर्ति हुई, क्यों हुई, जितना इतना फोक आज को जोड़े रखना होगा, जैसे कुछ समय पहले हर संगटन, हर प्रभावी व्यक्ति को हमने एंगेज किया था, उन्हें फिर एक्टिव करना होगा, साथ वाँ आप बलीभादी परिचित है कि कोरोना की वैक्सिन को लेकर इंटरनेशनली और नेशनली किस तरह की खब बताये गया, करीब-करीब आखरी दौर पर वैक्सिन के रिशर्च में काम पहुंचा है, भारत सरकार हर डवलप्मेंट पर बारिकी से नजर रखे हुए हैं, हम सब के संपर्ग में भी हैं, और अभी यह ताय नहीं है, कि वैक्सिन की एक डोज होगी, दो डोज होगी, यह अभी ताय नहीं है, कि इसकी किमत कितनी होगी, उसकी किमत कितनी होगी, यह कैसे होगी, यह अभी भी इन सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है, क्योंकि जो इसके बनाने वाले हैं, दुनिया में जिस प्रकार की corporate world भी है, उनका भी a competition है, दुनिया के जो को वैस्विक संदर महीं आगा बढ़ना पड़ेगा, हम इंडियन डेवलपर्स और मैनिफेक्टर के साथ भी हमारी जो भी टीम काम कर देए हैं, पूरी तरह संपर्ग हैं, इसके अलावा ग्लोबल रेगुलेटर्स, अन्य देशों की गवर्मेंट्स, मल्टिनेटर इंस और साथी इंटरनेशनल कमपनीज, सभी के साथ चितना संपर्ग बढ़ सके, जितनी रियल टाइम कम्मिलिकेशन हो, इसके लिए पूरा प्रयास एक व्यवस्ता बनी हुई है, साथ यो कोरोना के खिलाब अपने लड़ाई में हमने शर्वात से ही एक एक देशवाजी का जी कि सभी तक कोरोना की वैक्षिन पहुँचे, उसमें तो कोई विवाद हो जी नहीं सकता है, लेकि कोरोना की वैक्षिन से जुड़े भारत का अभ्यान अपने हर नागी के लिए एक प्रकार से नेशनल कमिटमेंट की तरह है, इतना बड़ा टिका करना अभ्यान स्मूध हो, सिस्टेमेटिक हो और सस्टेन हो, यह लंबा चलने वाला है, इसके लिए हम सभी को, हर सरकार को, हर संगर्ण को एक जूट हो करके, कोर्डिनेशन के साथ, एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा, वेक्सिन को लेकर भारत के पास जैसा अनुभव है, वो दुनिया के बड़े बड़े देशों को भी नहीं है, हमारे लिए जितनी जरूरी है, स्पीड है, उतनी ही जरूरी है, सेव्टी भी है, भारत जो भी वेक्सिन अपने नागरिव को को देगा, वो हर वेग्यानी होगी सिब्किशन के दिस्ट्रिबिशन की बात तो उसकी ही आप सब राज्जों के साथ मिलकर के की जाए सखें रही है वेक्सिन प्रात्मिक ता के आधार पर किस्षे लगाई जाएगी यह मुटा-mुटा खाका भी आपके सामने रखा है कि भी अगर इस पकार से डबली एचो ने जो कहा है हम चलते हैं तो अच्छा है लेकिन फिर भी ये निर्णे तो हम सब मिल करके ही करेंगे हर राज्यों के सुझाव का महत्व इसमें बहुत रहेगा क्योंकि आखिरकर उनको अंदाज है कि उनक कितनी अतिरिक्त कोल्ड स्टोडेज की जरूरत रहेगी मुझे लगता है कि राज्यों ने इस पर अभी बल दे करके वबस्ताइं खड़ी कर देना शूरू कर देना चाहिए कहां कहें संभव होगे उसके पैरामिटर्स क्या होगे उस पर हमें यहां से सुचना है तो डिपा राज्य सरकारों के साथ मिलकर के ताई कर दिया जाएगा हमारी राज्यों के और के इंदर की टीम साथ लगा था और वो बार्चित कर रहे हैं काम चल रहा है कि इंदर सरकार ने राज्यों से कुछ समय पहले आगरग किया था कि स्टेट लिवर पर एक स्टेरिंग कमिटी और यहां स्टेट और डिस्टिक लेवल पर टास्पोर का और मैं तो चाहूँगा कि ब्लॉक लेवल तक हम जितना जल्दी यह ववस्ताइं खड़ी करेंगे और किसी ने किसी एक वेक्ति को काम देना पड़ेगा इन कमीटियों की रेगुलर बैटे को हो उनकी ट्रेसंग हो उनकी मोनिटरिनिंग हो जो ऑनलाइन ट्रेसंग होती है वो भी शुरू हो हमें हमारा रोजमरा के काम के साथ कौरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी विक्सित तुरंद करना पड़ेगा यह मेर मुल भारती वैक्सिन अभी दो मैदान में आगे हैं लेकिन बहार के साथ मिलकर के हमारे लोग काम कर रहे हैं दुनिया में जो वैक्सिन बन रही हैं बेबी मैनुफेक्टिरिंग के लिए भारत को के लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं कंपनियों के साथ लेकिन इन सारे विश् आता है, आज भी आता है, भी साल के बाद भी आता है, तो ऐसा इसमें भी संभव है, निर्णय वैज्ञानिक तराजु पर ही तोला जाना चाहिए, निर्णय उसकी जो अथोरिटीज है, उन अथोरिटीज के सर्टिफाई व्यवस्था से ही होनी चाहिए, हम लोग समाज जीव व्यवस्था के तहज जो चीज आती हैं, आखिर कर उसी को ही स्विकार करना पड़ेगा, और उसको स्विकार करके हम आगे चलेंगे, लेकिन मैं आप से आगर करूंगा, कि आप के मन में जो योजना हो, खास करके वैक्शिन के समन में, किस प्रकार से आप डिलिवरी नीचे तक ले जाएंगे, आप जितना जल्दी बहुत डीटेल प्लान करके लिख करके भेजेंगे, तो निर्ने करने में सुभीदा होगी, और आपके विचारों का ताकत इसमें बहुत है, राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है, क्योंकि वहीं से ये चीज आगे बढ इनने वाली है, और इसलिए मैं चाहूंगा कि आपका बहुत ही एक प्रकार से प्रोयक्टिव पार्टिसिपेशन इसमें बने, यही मेरी अपेक्षा है, लेकिन मैंने पहले ही कहा, वैक्सिन अपनी जगा पे है, वो काम होना है, करेंगे, लेकिन कोरोना की लड़ाई से बात करने का मज़ा उसर मिला, आंदर से मैं फोन नहीं कर पाया था सुबे, एक साइकलोन हमारे पूर्वी तड़ पे एक्टिव हुआ है, वो कल साइद तमिलनाडू, पुडिचेरी और आंदर का कुछ हिस्सा बहाँ पर आगे बढ़ रहा है, और सारी मारत सरकार की टीम में बहुत एक्टिव हैं, सब लोग गए हैं, मैंने आज दो आदर्णी मुख्मेंतरी जो से बात की थी, आंदर के मुख्मेंतरी जो से भी इसके बात करूँगा, लेकिन सब के लिए पुरी तरह भारत सरकार और राज सरकारे मिल करके, और पहला काम खाली करवाना, लोकों करिये भेजिए, धन्यवाद